How to fix
OnePlus 6T.
Keeps Shuting Down Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल जो है दोस्तों बार-बार जो है शट हो रहा है, ठीक है, बार-बार शट डाउन हो रहा है, तो उसके पीछे क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है, क्या सॉल्यूशन आपको करना होगा, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है, जो भी सॉल्यूशन होगा स्टेप बाय स्टेप आपको जिस तरीके से मैं बताने वाला हूँ उसी तरीके से आपको भी फॉलो करना है एंड आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको दोस्तों यहाँ पे अपना मोबाइल को एक दफ़ा रिस्टार्ट कर देना है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद यूटिलिटीज़ को ओपन कीजिए और आपका जो प्रॉब्लम है ये हो सकते हैं शेड्यूल पावर ऑन ऑफ। अगर आपने ये सेट कर दिया है तो इसको बंद करना होगा, ठीक है। उसके बाद आपका प्रॉब्लम वहीं पर फिक्स हो जाएगा। अगर ये प्रॉब्लम था तो दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व्ड। अगर ये प्रॉब्लम नहीं था, कुछ और ही प्रॉब्लम है, तो आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए, आपके स्टोरेज एप्लीकेशंस चेक करना है। सबसे पहले अनवांटेड एप्लीकेशंस को डिलीट करें। मोबाइल पे कोई भी अनवांटेड ऐप्स है, जैसे कि अनवांटेड या फिर अननोन यहाँ पे एप्लीकेशंस, ठीक है, मान लीजिए अननोन वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ एप्लीकेशंस है, तो उनको भी आप दोस्तों यहाँ पे डिलीट करें। उसके बाद आपका स्टोरेज चेक कीजिए। अगर स्टोरेज दोस्तों आपका फुल हुआ है तो आपको अपना स्टोरेज यहाँ पे क्लीन करना होगा, फ्री अप करना होगा, ठीक है। स्टोरेज को फ्री अप कर लीजिए। फ्री, फ्री अप करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। क्योंकि अगर मोबाइल पे ज़्यादा से ज़्यादा जो है एप्लीकेशन रन करते हैं या फिर मोबाइल पे ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशन यूज़ हो रहा है, मोबाइल को ओवर यूज़ किए जा रहे हैं, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। तो आपको केयरफुल होना पड़ेगा इस सिचुएशन पे। और दोस्तों यहाँ पे जो भी मैंने आपको सॉल्यूशंस बताया अभी, उन सबको फॉलो करें, ठीक है। मोबाइल को ओवर यूज़ कर रहा है तो मत कीजिए, हाई गेमिंग कर रहा है तो वो भी दोस्तों आपको छोड़ना होगा, क्योंकि दोस्तों उससे आपको ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। चार्जिंग करते वक्त गेम नहीं खेलना है, मोबाइल को यूज़ नहीं करना है, थोड़ा सा फ़ोन को रेस्ट देना है। तो इन सबसे दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर अभी भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको यहाँ पे सो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करना है। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है, पावर ऑफ के बटन को दो सेकेंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। उसके बाद सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा एंड then आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों जाइए मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिस्टम पर जाना है और सिस्टम अपडेट कर देना है। जैसे ही दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा, सॉफ्टवेयर अपडेट होती है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस इससे भी दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आपको जाना होगा रीसेट ऑप्शन पे। रीसेट ऑप्शन पे जाके दोस्तों मोबाइल को फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना होगा। इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करें और मोबाइल के सारे डेटा को इरेज कर दे। उसके बाद आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व्ड। तो इस तरीके से आप अपने वन प्लस के डिवाइस में keeps shutting down problem solve कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.